Hello and welcome to YCZ CLASSES. बच्चों आज हम uh, क्लास uh, जो 11th का केमिस्ट्री का नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहेगा वो है defects in modern periodic table. ठीक है, तो आज हम defects in modern periodic table देखेंगे कि मॉडर्न Periodic Table में क्या लिमिटेशंस रही। ठीक है, लास्ट लेक्चर में हमने करेक्टरिस्टिक्स और फिर Classification थोड़ी सी मॉडर्न Periodic Table की ब्लॉक वाइज देखी थी। ठीक है, तो आज हम लिमिटेशंस देखेंगे, ड्रॉबैक्स देखेंगे, डिफेक्ट्स देखेंगे मॉडर्न Periodic Table के। तो देखिए, फर्स्टली अगर हम आपको थोड़ा सा बताना, बता, बताते चले कि no doubt Moseley's periodic table proved very successful. इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि मोसले ने काफ़ी बेटर तरीके से जो है वो सक्सेसफुल तरीके से जो है वो Periodic Table को एक्सप्लेन किया, काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ वो। ठीक है, लेकिन but it still suffers from certain limitations also. ठीक है, which are as mentioned or summarised below you can say. Okay, अपनी कॉपी पेन पे लिख, कॉपी और पेन उठा के लिखिए बेटा, कॉपी पे लिखिए, पेन अपना लेके। ठीक है, कि first limitation is position of element hydrogen. ठीक है, position of element hydrogen. Position of element hydrogen का मतलब हो गया कि देखिए uh, जो ये Periodic Table था, ठीक है, his periodic table has placed element hydrogen along with alkali metals. Moseley के Periodic Table के मुताबिक जो एलिमेंट हाइड्रोजन है उसको अल्कली मेटल्स यानी ग्रुप फर्स्ट एलिमेंट के साथ जो है वो प्लेस किया गया है। ठीक है, नहीं किस लिए क्यों प्लेस किया गया है, क्योंकि आपको मालूम है कि किसी भी ग्रुप में उन्हीं एलिमेंट को रखा जाता है जिनकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो रिजेंबल करते हैं, यानी वो सेम हो होती हैं, इसीलिए रखा जाता है। तो एलिमेंट हाइड्रोजन को मोसले ने अपने Periodic Table में अल्कली मेटल यानी ग्रुप फर्स्ट के साथ प्लेस किया, इस वजह से कि इनकी प्रॉपर्टी जो है वो रिजेंबल कर रही थी, ठीक है, आपस में। तो because of similarity in their electronic configuration, यानी इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो आपस में मिलती जुलती थी। जैसे कि आप ग्रुप फर्स्ट में देख रहे हैं लिथियम है, सोडियम है, है पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम वगैरह, वो सबके वैलेंस शेल में जो है वो एक इलेक्ट्रॉन आता है, और हाइड्रोजन की अगर हम वैलेंस शेल की बात करेंगे तो वहाँ पर भी एक ही इलेक्ट्रॉन आता है। तो उनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो रिजेंबल कर रही थी, इस वजह से मोसले ने इसको कहाँ पे प्लेस किया, ग्रुप वन अल्कली मेटल्स के साथ प्लेस किया। लेकिन बट लाइक हेलोजेंस, अगर हम हेलोजेंस की बात करेंगे, ग्रुप 17 जो हमारा यहाँ पे है मॉडर्न Periodic Table में, जिन्हें हम हेलोजेंस कहते हैं बेटा, अगर हम वहाँ उनकी बात करें तो वहाँ उनके साथ भी ये एलिमेंट हाइड्रोजन जो है वो रिजेंबल करता है। ठीक है, but like halogens it that means element hydrogen is also deficient of one electron. ये इसमें भी एक ही इलेक्ट्रॉन की कमी है, जिस तरह से ग्रुप 17 के एलिमेंट्स को एक ही इलेक्ट्रॉन की कमी होती है अपने आप को स्टेबल करने के लिए और अपने नियरेस्ट ऑक्टेट यानी नोबल गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को एक्वायर करने के लिए। ठीक है, ग्रुप 17 वाले एलिमेंट्स के वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो उनमें एक ही इलेक्ट्रॉन की कमी होती है ताकि वो 8 हो जाए और अपने नियरेस्ट 18 ग्रुप वाले नोबल गैस एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को एक्वायर करें। तो यहाँ पे जब हम ग्रुप 17 को और ग्रुप वन, ग्रुप सेवनटीन और हाइड्रोजन को कंपेयर करते हैं तो इनकी भी प्रॉपर्टीज़ जो है वो आपस में इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन के मुताबिक जो है वो क्या होती है, रिजेंबल कर रही हैं। इस वजह से कि हाइड्रोजन को भी एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, एक इसके पास है, एक ही चाहिए ताकि इसका क्या हो जाए, डुप्लेट हो जाए। और सेवनटीन ग्रुप वाले एलिमेंट्स जो हैं वो उनको भी एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, सात उनमें है, ताकि वो ऑक्टेट यानी आठ हो जाए, अपने नियरेस्ट एटीन ग्रुप यानी नोबल गैस इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन हो जाए। तो इस तरह से ये दोनों रिजेंबल करते हैं। वहाँ से देख लीजिए कि मोजले ने इनको ग्रुप फर्स्ट के साथ कर, कर दिया है क्योंकि वहाँ पर भी हाइड्रोजन उसके साथ ग्रुप फर्स्ट के साथ रिजेंबल कर रहा है। और यहाँ से अगर हम देखेंगे तो ग्रुप सेवनटीन के साथ भी एलिमेंट हाइड्रोजन जो है वो रिजेंबल कर रहा है। लिहाजा इसको हम अब कहाँ पे रखें, कहाँ पे माने? मोजले ने तो इसको ग्रुप फर्स्ट के साथ कर दिया, लेकिन ये ग्रुप सेवनटीन के साथ भी रिजेंबल कर रहा है, जो कि कंट्रोवर्शियल पोजीशन है, ठीक है। जस्टिफिकेशन प्रॉपर इसका नहीं है कि where it should be properly placed. So we can say here that uh, this uh, controversial position, ठीक है नहीं, या you can say so it uh, element hydrogen could be placed along with halogens. मतलब अगर ये हेलोजेंस के साथ मिलता जुलता है तो इनको हेलोजेंस के साथ रख देना चाहिए था हाइड्रोजन को, लेकिन ये एक कंट्रोवर्शियल पोजीशन हो गई क्योंकि ये ग्रुप वन एल्कली मेटल्स के साथ भी तो रिजेंबल कर रहा है, लिहाजा ये दो ग्रुप्स के साथ रिजेंबल कर रहा है तो हम एक ही टाइम पे इसको दो ग्रुप्स में एडजस्ट तो कर नहीं सकते, तो ये एक कंट्रोवर्शियल पोजीशन हो गई, ठीक है, जिसको हम बोलेंगे कि this position of element hydrogen was not justified properly by the Moseley, you can say. So this controversial position of element hydrogen is still not justified, ठीक है, and hence it remains a limitation, ठीक है, तो इसलिए ये एक लिमिटेशन रह गई मोस्ले के टेबल में। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे नेक्स्ट लिमिटेशन की, वो है बेटा पोजीशन ऑफ हीलियम। तो पोजीशन ऑफ हीलियम में क्या बात आ रही है ज़रा आप नोट कीजिए। वो है पोजीशन ऑफ एलिमेंट हीलियम। देखिए पोजीशन ऑफ एलिमेंट हीलियम जो है बेटा, मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में जो है classification of you can say elements into various blocks कहा था, तो वहाँ पर हमने S block element, D block, P block, ठीक है, एफ ब्लॉक बताया था। तो उसमें एस ब्लॉक एलिमेंट्स का डेफिनेशन जो है हमने बताया था कि the elements in which last electron enters into S subshell, तो जिन एलिमेंट्स का लास्ट इलेक्ट्रॉन एस सबशेल में एंटर होता है उनको हम एस ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। तो अगर हम हीलियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे, पोजीशन ऑफ हीलियम किस तरह से एक लिमिटेशन है, देखिए we know that the electronic configuration of element helium is one s two, ठीक है ना, हम सब जानते हैं कि हीलियम की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इसका एटॉमिक नंबर हीलियम का दो है और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो वन एस टू है। तो लास्ट इलेक्ट्रॉन आपका आ कहाँ पे रहा है, ठीक है, एस एस सबशेल में आ रहा है। तो which shows that its valence electron enters into S subshell. तो एस सबशेल में लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर हो रहा है, so helium should be placed. Helium को कहाँ होना चाहिए? Helium, helium should be a part of S block, ठीक है, क्योंकि लास्ट इलेक्ट्रॉन की एंट्री अगर एस सबशेल में होती तो ये एस ब्लॉक कहलाना चाहिए, ठीक है, एस ब्लॉक एलिमेंट का एक पार्ट होना चाहिए, विच इट इज़ नॉट, जो कि यह है नहीं। जब आप देखते हैं हीलियम को Periodic Table में तो ये आपको राइट साइड पे मिलता है, एक्सट्रीम राइट साइड पे मिल रहा है आपको ग्रुप नंबर 18 के साथ, यानी पी ब्लॉक के पास मिलता है ये पी ब्लॉक एलिमेंट्स में। हालांकि लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है एस सबशेल में एंटर होता है, ये S, S block element group one two में होना चाहिए था, लेकिन वो कहाँ पर है, पी ब्लॉक में है। तो लिहाजा ये भी क्या रह रही है, यहाँ पे एक लिमिटेशन रह रही है। चलिए नेक्स्ट लिमिटेशन देखते हैं बेटा, ये है कि separate place for, uh, lanthanides and actinides, कि जो हमारे लैंथेनाइड्स हैं और एक्टिनाइड्स हैं उनके लिए जो है वो सेपरेट प्लेस, ठीक है, अलग से जो है उनके लिए जगह जो है, अ, वो किस तरह से रखी गई। तो देखिए इसमें हम ये बताएंगे कि like other blocks of elements, जैसे एस ब्लॉक एलिमेंट है बेटा, पी ब्लॉक है और डी ब्लॉक है, इनकी अगर हम बात करेंगे तो इनको इस Periodic Table का जो है वो मैन फ्रेम मिला है, ठीक है, क्या मिला है, एक मैन फ्रेम मिला है। यहाँ पे आपका एस ब्लॉक है एक्सट्रीम लेफ्ट साइड पे, इसके सेंटर पे जो है आपका डी ब्लॉक एलिमेंट है, ठीक है, उसके बाद आपका इसके एक्सट्रीम राइट पे जो है वो पी ब्लॉक एलिमेंट है। लेकिन इस ये जी ये हमारा मैन फ्रेम कहलाता है Periodic Table का। इस main frame of Periodic Table में अगर हम बात करेंगे तो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स हमको कहीं पे भी है जो है वो देखने को नहीं मिल रहे हैं, बल्कि वो कहाँ पे प्लेस्ड हैं, वो at the bottom of this Periodic Table में जो है वो प्रेजेंट है। तो ये क्या कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो है एफ ब्लॉक एलिमेंट्स कह रहे हैं कि हमारे साथ जो है वो अन्याय हुआ है, ठीक है, हमारे साथ न्याय नहीं हुआ है, हमें भी मैन फ्रेम में होना चाहिए था जो कि हम नहीं है। मतलब like other blocks the, uh, F block elements, that means lanthanides and actinides, they should also be a part of main frame of the Periodic Table, वो भी होने चाहिए थे, उनको भी main frame of Periodic Table का हिस्सा होना चाहिए था, ठीक है, but they are totally deprived of that, लेकिन उनको वो हक जो है main frame of Periodic Table का वो नहीं दिया गया as per the you can say Moseley's, uh, classification. So we can say that the reason for, uh, reason for it was not explained by Moseley, that why they are not given the proper place in the main frame of the Periodic Table and why they are deprived of this, ठीक है। तो ऐसा कोई एक्सप्लेनेशन जो है वो मोस्टली नहीं दे पा रहे, दे, दे पाते हैं यहाँ पे, और लिहाजा जो है ये एक इनकी एक लिमिटेशन जो है वो रह जाती है। तो आज के लेक्चर में बेटा इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। होप कि ये पूरा लेक्चर जो है आपको समझ में आ गया हो। ये कुछ लिमिटेशंस थी, अ, मॉडर्न Periodic Table की जो मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस की। तो आज के लेक्चर में बेटा इतना ही पढ़ेंगे। होप कि आपको पूरा लेक्चर, अ, समझ में आया हो। और लास्टली आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, फटाफट से आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Good bye, take care, stay fit and stay safe.